Hello students, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel AK IT solution में। तो स्टूडेंट्स, यह एक नोटिफिकेशन वीडियो है जिसमें आज हम आपको बताएंगे कि आपके ट्रिपल सी के एग्जाम का एडमिट कार्ड अक्टूबर और नवंबर का कैसे डाउनलोड करना है। तो चलिए जान लेते हैं आज इस प्रोसेस में कि हमारा अक्टूबर और नवंबर का एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड किया जाएगा। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स, आपको आ जाना है नाइलेट की इस साइट पे, जिसका यूआरएल यहाँ पे देखिए आपका एड्रेस बार में शो कर रहा है। इसके बाद आप इस सेक्शन पे आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा डाउनलोड एडमिट कार्ड का एक ऑप्शन। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो डाउनलोड एडमिट कार्ड का एक ऑप्शन मिलेगा। उस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से एक विंडो खुलेगी। ठीक है, इस विंडो में आपको इसका जो सेकेंड वाला कोर्स है यानी triple C course on computer concept, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये अभी देखिए इस तरीके से एक और पेज खुल के आ गया है। नीचे आप इसको स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे एक डिक्लेरेशन है, उस पर आपको चेक लगाना होगा। चेक लगाने के बाद I agree पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ से देखिए मैंने चेक बॉक्स पे क्लिक कर दिया और I agree पे क्लिक किया। जैसे I agree पे क्लिक किया, यहाँ पे देखिए हमारा पेज जो है ओपन हो चुका है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का। तो इसमें सबसे पहले आपको देना होगा कि एग्जामिनेशन ईयर, यानी आपका जो एग्जाम है वो किस ईयर का है। तो आप जो है अगर अपना अक्टूबर, नवंबर और 2022 का चाहते हो एडमिट कार्ड, तो आपको उसका ईयर यहाँ से लेना होगा 2022। इसके बाद आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे तो आपको मंथ का नाम शो करेगा। तो अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अक्टूबर आपका नहीं शो कर रहा है। अक्टूबर इसलिए नहीं शो कर रहा है क्योंकि अक्टूबर का एग्जाम नहीं हुआ है और वह एग्जाम आपका पोस्टपोन कर दिया गया नवंबर के लिए। तो इसलिए आपका अक्टूबर और नवंबर दोनों का जो एग्जाम है वो एक साथ आपका नवंबर में ही होगा। तो यहाँ से आपको ले लेना है नवंबर। जैसे ही नवंबर लेंगे, नीचे आपको एप्लीकेशन नंबर फिल करना है। तो आपके मोबाइल पे या आपके ईमेल आईडी पे वह एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे गया होगा। उस एप्लीकेशन नंबर को आप क्या करेंगे, टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद आपको यहाँ पे डीओबी टाइप करनी है। जैसे आप डीओबी यहाँ पे टाइप करेंगे, देखिए मैंने डीओबी यहाँ पे टाइप कर दिया है। इस फॉर्मेट में आपको डीओबी टाइप करनी है। इसके बाद कैप्चा आप फिल करिएगा। कैप्चा फिल करने के बाद आप यहाँ पे व्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे व्यू पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से एक आपकी विंडो आ जाएगी। इस विंडो में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिखेगा प्रिंट एडमिट कार्ड। इस प्रिंट एडमिट कार्ड पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे, ये देखिए आपके सामने आपका एडमिट कार्ड क्या हो जाएगा, आ जाएगा।
यहाँ से ऊपर दिया गया है प्रिंट का ऑप्शन, आप अपने एडमिट कार्ड को क्या कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट्स इस तरीके से आप अपने एडमिट कार्ड को क्या कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। अब अगर आप चाहते हैं कि अपने इस एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर ले अच्छे से, जिससे आप अच्छे मार्क्स से पास हो जाएं, तो इसके लिए आप हमारे YouTube channel AK IT solution को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप YouTube पे सर्च मारिए AK IT solution. जैसे आप AK IT solution search मारेंगे तो आपको यहाँ पे सबसे ऊपर मेरा ही चैनल आपको दिखेगा। इस चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसमें अगर आप जाएंगे प्लेलिस्ट में, इस प्लेलिस्ट में देखिए मैंने अलग-अलग कैटेगरी की अलग-अलग यहाँ पे वीडियो अपलोड की हुई है। तो आप जो है इस प्लेलिस्ट के इस वाले सेक्शन पे पहुंच जाएंगे, जो सेक्शन मैंने अलग से यहाँ पे बनाया हुआ है कि triple C previous exam important questions. इसमें मैंने 18 वीडियो अपलोड की हुई है, तो इन वीडियोस को आप जरूर देखें। इसके साथ ही साथ इसके बगल में एक और सेक्शन बना हुआ है कि O level M one R five का, इसमें आप देखेंगे 12 वीडियो मैंने अपलोड की हुई है। तो इसमें आपको मिलेगा चैप्टर दर चैप्टर, और इसमें आपको पूरा कॉम्बिनेशन मिल जाएगा जो पिछले एग्जाम में आपका पूछा गया है। तो इन वीडियोज को अगर आप कवर कर लेते हैं तो मैं ये श्योर कह सकता हूं कि आप अपना ट्रिपल सी का एग्जाम पास कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये एक नोटिफिकेशन वीडियो समाप्त हो गई है। अगर आप चाहते हैं लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल AKIT solutions को भी ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।